टीम इंडिया के जीत के बाद सूर्यीया यादों ने सिर्फ एक कॉल पर हीई इस मरते हुए बच्चे को दे दिया दस लाग का तान तो दोस्तों आखिर क्या है ख़वर की पूरी जनकारी और ओभी सूर्या यादों ने इस बच्चे को दिया 10 लाग का दान आखिर क्यों बताएंगे आपको पूरे खवर की जनकारी ओभी पूरे डिटेल के माध्यम से लेकिन उससे पहले अगर आप और चनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक कर चनल को सब्सक्राइब जोगो करें और बिना समय लेते हुए आई ये वीडियो को सुरू कर देते हैं तो दोस्तों को बतातना चाहते हैं कि सूर कुमार यादो जो कि सोचल मीडिया का खोव ज़्यादा वारल होते हुए नजर आ रहे हैं दोस्तो हर तरफ जोगी इनहीं का चर्चा चल रहा है और दोस्ते इनहीं सब के भी जो की सुरकुमार यादों ने एक और महानता वह महानता होना काम कर दिया है जो कि रोट पर बिल्कुल ही अकेले ही छट पटाते हुए नजर आ रहा था तब ही उनकी पत्नी ने सुरकुमार यादो को फोन किया तब ही सुरकुमार यादो ने उसे हो स्पीटल में एडमिट करवाया और वहाईं से 10 लख रुपया का दान दे दिया लेकिन दोस्तों आप सोच सकते हैं कि सुरकुमार यादो जो कि जितना ज़्यादा जो कि किर्केट के दुनिया में उनका जो कि दबदबा चलते हुए नजर आता है उससे भी जर्यादील जो कि सुरकुमार यादो अपने social media पर भी दिखते हैं क्योंकि सुरकुमार यादो ने इस मरते हुए बच्चे को भी 10 लाखादान दे दिया बिना को सोचे समझे लेकिन सुर्कुमार्यादों की बात जो कहीं जाये तो सुर्कुमार्यादों जो की बहुत ज़्यादा कम होगा क्योंकि सुर्कुमार्यादों ने इस तरह का दान जो की पहली बार नहीं बहुत बार कर दिया है लेकिन यह मरता हुआ बच्चा जो कि उनके गहर के सामने ही एक्सिडेंट कर गया था और दोस्तो हुआ बच्चा जो काफे ज़्यादा चोट लग गया है जिस वज़े से इस बच्चे का बच्च पना जो की काफे ज़्यादा मुस्किल हो गया है और इससे बहुत ही माँगे इलाज की जरूरत परी तो कि सुर्क मारियादों ले 10 लग रुपज़ दे कर इस बच्ची की जान बचा ली लेकिन दोस्तों आप क्या कहना चाहेंगे सुर्क मारियादों के लिए इस दर्यादिल के बारे में आप अपने रांकोमेंट बोक्स में जरूर बताएगा दोस्तों